शीला जी एक बहुत ही मेहनती और सीधी सादी औरत थी, लेकिन उनकी बहू एक नंबर की कामचोर औरत थी। शीला जी पूरे दिन सिलाई करके पैसे कमाती थी और बहू पिंकी किसी न किसी बहाने से उनके पैसे ऐंठ लेती थी।
पिंकी बेटा जब बाजार से जाकर सब्जी ले आ, आज घर में मेहमान आने वाले हैं और साथ में दूध का पैकेट भी ले आना और कुछ मिठाई भी। ये ले पंद्रह सौ रुपये और ले आना।
पिंकी सोचकर खुश हो जाती है क्योंकि आज उसे फिर से सास को चूना लगाने का मौका मिलेगा। पिंकी तैयार होकर लटके झटके में पर्स हिलाते हुए मार्केट चली जाती है। तभी उसे मार्केट में नई साड़ी दिख जाती है और बस उसका दिल उस साड़ी पर आ जाता है।
भैया ये साड़ी कितने की है?
पूरे एक हजार रुपए का है मैडम। पिंकी अपना दिमाग लगाती है और चुटकी बजाते हुए कहती है और वो एक हजार रुपए की साड़ी लेकर बाकी के पांच सौ रुपए की सब्जी, राशन, मिठाई और दूध ले आती है। अब जब घर आती है,
लो सासू माँ, मैं आपका सारा सामान ले आई हूँ, अब देख लो अच्छे से। अब बुढ़िया सामान में देखकर कमियां निकालेगी। हाँ तो मुझे क्या निकालती रहे, मैं तो अपनी नई साड़ी पहन कर आई। हाय।
पिंकी मनी मन कहती है और सोच कर ही जोर जोर से वहीं नाचने लगती है।
शीला शीला की जवानी। अरे बहू तू क्या पागल हो गई है, ऐसे क्यों नाच रही है और वो भी मेरा नाम लेकर? तुझे जरा भी लाज शर्म है कि नहीं? नहीं नहीं कुछ नहीं, आप सामान देख लो, तब तक मैं अंदर होकर आती हूँ।
शीला सामान देखती है।
ये क्या इतना सा दूध, अरे इतना सा आटा, और ये क्या मिठाई का बस एक पीस। अरे बहू, ओ बहू, जरा इधर तो आ। हाँ बोलो मम्मी जी। अरे मम्मी जी गई तेल लेने, ये बता इतना सा दूध, इसमें तो ठीक से एक कप चाय भी ना बने। हाँ तो क्या हुआ, पानी मिला लेंगे। इतनी सी दाल? हाँ तो उसको थोड़ा पतला बनाना होगा ना। अरे मेरी जान खा ले बहू, ये एक पीस गुलाब जामुन का क्या करूँ मैं? मेरी प्यारी सासू माँ, इसके चार पीस करके मेहमान को रखेंगे, है ना कमाल का आइडिया। तू अपनी ये अकलमंदी अपने घुटनों में संभाल के रख और ये बता कि बाकी के पैसे कहाँ हैं? अरे सासू माँ, ये इतना ही सामान पंद्रह सौ का आया है, कभी बाजार जाकर तो देखो, महंगाई आसमान छू रही है। हे भगवान, कैसी बहू से पाला पड़ा है, एक नंबर की झूठी और मक्कार है, लेकिन अब तो चोर भी हो गई है। अब तेरी ये चोरी मैं पकड़ कर ही रहूंगी। भगवान तुमको माफ नहीं करेंगे सासू माँ, मुझ जैसी ईमानदार को चोर कहती हो।
कुछ दिन बाद शीला जी जानबूझकर पिंकी को दो हजार रुपए देकर फिर से सामान लेने को कहती हैं और उसका पीछा करती हुई जाती हैं। वो पीछे पीछे जाती है तो देखती है कि पिंकी राशन की दुकान के बजाय मेकअप की दुकान में घुस गई है और वो जैसे ही बाहर निकलती है शीला जी उसे पकड़ लेती हैं।
अब बता तो जैसी ईमानदार का क्या किया जाए, बड़ी आई हरिश्चंद्र की औलाद। वहाँ मैं पूरा दिन अपनी हड्डियाँ घिसती हूँ, तब चार पैसे आते हैं और यहाँ पर तू राशन के पैसों से लाली लिपस्टिक ले रही है। मुझे माफ कर दो सासू माँ, प्लीज मुझे माफ कर दो।